दोस्तो आप सब लोग जानते हैं कि भगवान स्रीकृष्ण को बासुरी अत्यन्त प्रियत ही भगवान स्रीकृष्ण हमेशा ही इस बासुरी को अपने साथ रखते थे तो दोस्तो आपने कभी सोचा है कि स्रीकृष्ण इस बासुरी को हमेशा अपने साथ क्यों रखते थे क्या रहस्य था इस बासुरी का इन सब बातों का जवाब जाजने के लिए देखते रहे इस वीडियो को तो जब स्रीकृष्ण अपने बाल्यावस्ता में थे तब वे हमेशा अपने मित्रों और गायों के साथ वन में जाया करते थे और वही पे अपने दोस्तों के साथ खेलकुत करते हुए अपना सारा दिन बिताते थे वेसे ही जब भी मोका मिलता था तब वे वन्य प्रस्तुत सारे रुक्षों से और वहां के पशों से भी बात करते थे जब भी स्रीकुष्ण पेडों से बात करते थे तब वे हमेशा उन्हें कहते थे कि हे पेडो मैं तुम से और इस सारे वन से बहुत प्रेम करता हूँ तुम सब मुझे अत्यन्त प्रिय हो भगवान स्रीकृष्ण के ये मदूरशब सुनकर सारे पेड़ पोधे बहुत खूश होते थे और वे भी श्रीकृष्ण को कहते थे कि है भगवन हम सब भी आपसे बहुत प्रेम करते हैं इसी तरह दिन बीत रहे थे और एक दिन श्रीकृष्ण वन में घुम रहे थे तभी उन्हें एक बांबू का रुक्ष दिखा भगवान श्रीकृष्ण उस रुक्षण के पास गए श्रीकृष्ण को अपनी तरफ आते देख बंबु के रुक्षण ने श्रीकृष्ण से कहा है भगवान मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ इस पर श्रीकृष्ण ने कहा कि मैं तुमसे कुछ चाहता हूँ लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि तुमसे कैसे कहो। तब बंबु के रुक्ष ने कहा बताईए भगवन अगर मैं आपकी कुछ भी सेवा कर सकू तो ये मेरा सोभाग्य होगा। तब भगवान स्रीकुष ने कहा कि मैं तुम्हारा जीवन चाहता हूँ और इस कारण मुझे तुम्हें काटना पड़ेगा लेकिन अगर तुम चाहो तो ही मैं ऐसा करूँगा। तब शन्भर भी विचार न करते हुए बंबु के रुक्ष ने कहा कि है भगवन मैं अपने प्रान आपको देने के लिए तयार हूँ मेरा जीवन पूर्ण रुप से आपको ही समर्पी थे। तब भगवन स्रीकृष ने उस बांबु को काट दिया और उसमें छेट करने लगे। जब स्रीकृष ने ये सब कर रहे थे तब उस बांबु को बहुत दर्द हो रहा था और बांबु रो भी रहा था। कुछ सम्माइग में श्रीकृष ने उस बांबु से एक सुंदर बासुरी बनाई। यह बासुरी श्रीकृष न हमेशा अपने साथ रखते थे। सोते हुए भी यह बासुरी श्रीकृष न के साथ ही रहती थी। दिन का ज्यादा वक्त श्रीकृष न इस बासुरी के साथ ह प्रियों हो गई कि रुंदावन की गोपिया भी इस बासुरी से जलने लगी एक दिन गोपियों ने बासुरी से कहा कि स्रीकृष्ण से हम सब बहुत प्यार करते हैं फिर भी स्रीकृष्ण हमारे साथ थोड़ा ही समय बिताते हैं और पूरा समय तुमारे साथ बिताते हैं ऐस इस प्रकार गोपियों के बहुत पूछने पर उस बासुरी ने बताया कि मेरा बस एकी रहस्य है कि मैं अंदर से पूर्ण प्रकार से रिखता हूँ मुझसे वही स्वर निकलते हैं जो भगवान स्रीकृष्ण के मुख से मेरे अंदर प्रवेश करते हैं मैं पूर्ण रूप से भगवान स्रीकृष्ण को समर्पित हूँ अगर तुम भी अपने मन से काम, क्रोध, मोह, लोब, मसर, इर्शा इन ओगुनों को समाप करके अपने म को रिक्त करते हो और अपने आपको पूर्ण रूप से भगवान स्रीकृष्ण को समर्पित करते हो तो तुम से भी वही निश्वार्त प्रेम जलकी का जो कि भगवान ने सब जियों में प्रस्तापित किया हैं इस प्रकार तुम भी भगवान स्रीकृष्ण के सब से प्रिय बन जाओगे तो दोस्तो आपको एक कहानी कैसे लगी प्लीज हमें कमेंड में बताईए और इस वीडियो को लाइक कीजे और इसे नहीं कहानिया सुनने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद दोस्तो